Hello my dear students, hopefully आप सभी लोगों की JEE Advanced 2024 की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करते हैं JEE Advanced 2023 का सब्जेक्ट वाइज क्या वेटेज था, ताकि आपको वो आपकी जो करंट प्रिपरेशन है उसमें हेल्प कर सके। तो सबसे पहले समझते हैं क्वेश्चन वाइज। जैसे दो पेपर JEE Advanced में होते हैं, पेपर वन में क्वेश्चन वाइज पहले आप डिस्ट्रीब्यूशन समझने की कोशिश करिए। Easy level, moderate level, difficult level में क्वेश्चंस को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। अगर आप Chemistry को देखोगे तो तीन क्वेश्चन आपके इजी लेवल के थे, इलेवन क्वेश्चन आपके मॉडरेट लेवल के थे एंड थ्री क्वेश्चन आपके डिफिकल्ट लेवल के थे। टोटल सेवनटीन क्वेश्चन आपसे Chemistry पेपर वन में पूछे गए थे। इसी के साथ साथ Mathematics में seven question easy level, seven question moderate level and three question आपके डिफिकल्ट लेवल के थे और ये भी टोटल सेवनटीन क्वेश्चन हो गए। Now let's talk about the Physics. So Physics में फोर क्वेश्चन आपके इजी लेवल के थे, थर्टीन क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के पूछे गए थे और डिफिकल्ट लेवल का पेपर वन में Physics में आपको देखने को नहीं मिला था। सो अगेन टोटल सेवनटीन क्वेश्चन, fifty one question अगर आप देखोगे इंक्लूडिंग Chemistry, Mathematics, Physics, fifty one question हैं। सिक्स क्वेश्चन डिफिकल्ट थे, थर्टी वन क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के थे एंड फोर्टीन क्वेश्चन आपको इजी लेवल के देखने को मिलेंगे। सो Chemistry को इसी के साथ साथ Mathematics को और Physics को आप ग्राफ के थ्रू भी समझ सकते हो। इजी लेवल में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन Mathematics के थे, मीडियम लेवल में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा Physics के थे और डिफिकल्ट लेवल में अगर आप देखोगे तो आपको Chemistry और Mathematics दोनों मोर और लेस सेम लेवल का ही देखने को मिलने वाला है। अगर हम बात करें मार्क्स वाइज डिस्ट्रीब्यूशन क्या था, तो लगभग टेन मार्क्स का अगर हम Chemistry में बात करें तो टेन मार्क्स का ईजी लेवल का था, थर्टीन नाइन मार्क्स का आपसे मॉडरेट लेवल पूछा गया था एंड इलेवन मार्क्स का आपसे डिफिकल्ट लेवल, टोटल सिक्सटी मार्क्स हो गए आपके। Mathematics में ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का आपका इजी लेवल का था, ट्वेंटी फोर मार्क्स का आपका मॉडरेट लेवल था, टेन मार्क्स का डिफिकल्ट लेवल था, अगेन सिक्सटी मार्क्स हो गए। एंड Physics में same thirteen marks easy level, forty seven marks का आपसे मॉडरेट लेवल, पेपर वन का ही अभी डिस्कशन चल रहा है एंड डिफिकल्ट लेवल का जीरो क्वेश्चन था, टोटल सिक्सटी मार्क्स आपके हो गए। वन एटी मार्क्स का आपका पेपर था। पेपर वन की अगर हम बात करें, इजी लेवल अगर आप देखोगे तो Mathematics आपका आगे निकल जाएगा, मीडियम लेवल में आप देखोगे तो Physics के सबसे ज्यादा क्वेश्चन थे और डिफिकल्ट लेवल में Chemistry के आपको सबसे ज्यादा क्वेश्चंस देखने को मिले थे। इसी के साथ साथ अगर हम JEE Advanced पेपर टू की बात करें ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की, तो Chemistry में अगर हम बात करें तो टू क्वेश्चन आपके इजी मार्क्स के थे, सेवन क्वेश्चन मॉडरेट लेवल हो गए, ठीक है, इजी लेवल था बेसिकली, और डिफिकल्ट लेवल के एट क्वेश्चंस थे, टोटल सेवनटीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। सिमिलरली Mathematics में फोर क्वेश्चंस आपके इजी लेवल था, seven question moderate level and six question difficult level, again total seventeen question. Physics you have like nine questions easy level, इसी के साथ साथ फोर क्वेश्चन मॉडरेट लेवल हो गया and four question difficult level, seventeen question total अगर आप देखोगे तो फिफ्टी वन क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसी के साथ Chemistry में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो Physics सबसे ज्यादा है, इसी के साथ साथ मीडियम में देखोगे तो Chemistry और Mathematics मोर और लेस आपका सेम है, और इसी के साथ साथ डिफिकल्ट में अगर आप देखोगे तो Chemistry आपको सबसे ज्यादा डिफिकल्ट देखने को मिलेगी पेपर टू में भी।
आगे बात करते हैं मार्क्स वाइज अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे तो 6 मार्क्स अगर आप देखोगे तो इजी लेवल का था, 26 मार्क्स मॉडरेट लेवल का था, 28 मार्क्स डिफिकल्ट लेवल था, टोटल 60 हो गया। मैथ्स में 13 मार्क्स हो गए, 26 मार्क्स मॉडरेट हो गया और 21 मार्क्स आपका डिफिकल्ट हो गया, अगेन 60 मार्क्स। Physics में 32 मार्क्स हो गए, 14 मार्क्स आपका मॉडरेट हो गया और 14 मार्क्स आपका डिफिकल्ट हो गया, तो टोटल 180 मार्क्स का आपको यहाँ पर पेपर 2 देखने को मिलेगा। तो आप ईजी लेवल अगर आप देखोगे तो ऑब्जर्व करो भाई, पेपर 2 में Physics का इजी लेवल ज़्यादा था, मीडियम में वही सेम चीज़ Chemistry और आपका Mathematics दोनों मोर और लेस सेम लेवल पर है। डिफिकल्ट लेवल में अगर आप देखोगे तो बेटा आपकी Chemistry आगे निकल जाएगी। So this is the complete detail about the IIT JEE Advanced 2023 paper. Hopefully this information will be helpful for you. इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much, good bye, take care.